मथुरा उत्तर प्रदेश के ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा शनिवार को मथुरा पहुंचे, जहां उन्होंने डिग गेट स्थित लालागंज में बन रहे पार्क का निरीक्षण किया। कार्य को समय पर पूर्ण करने और गुणवत्ता के साथ कार्य करने के संबंधित अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए। मीडिया से रूबरू होते हुए ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा ने कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की मंशा है कि चौमुखी विकास हो। हम चाहते हैं कि मथुरा से गलियां ठीक हो, नालियां ठीक हो और उनके लिए पार्क की व्यवस्था हो। जहां हमें खाली जगह मिल रही है वहां पर हम पार्क बनाने की व्यवस्था कर रहे हैं। लालागंज में 90 दिन के अंदर एक पार्क का काम पूर्ण हो जाएगा। जो विकास कार्य हो रहे हैं उनकी गुणवत्ता पर कोई समझौता ना हो, इसीलिए मैं लगातार निरीक्षण करता रहता हूं। जितना पैसा मथुरा के विकास के लिए सरकार से आ रहा है उसके एक एक पैसे का प्रयोग हो, दुरुपयोग न हो, इसका ध्यान रखा जा रहा है। वहीं किसानों पर कहा कि किसान हमारा अन्नदाता है, हम उनको नमन करते हैं। मैं भी किसान का बेटा हूँ। मोदी जी के फैसले से किसान खुशहाल है। लोग मोदी जी के फैसले को पसंद कर रहे हैं और मोदी जी के साथ कुछ political पार्टियां किसान संगठनों को भ्रमित करने की कोशिश कर रही है। मेरा आग्रह है कि किसान संगठनों से केंद्रीय कृषि मंत्री भी लगातार संपर्क कर रहे हैं। जो आपका कंफ्यूजन है या आप जो समझना चाहते हैं आपसे वह बात कर रहे हैं।
देखिए, मथुरा वृंदावन का चौमुखी विकास योगी आदित्यनाथ जी की सरकार में प्राथमिकता पर है और ये जो पुराना शहर है हमारा, इसकी गलियां ठीक हों, नालियां ठीक हों और अंदर जो हमारे ब्रजवासी रहते हैं उनके लिए पार्क की व्यवस्था, क्योंकि वॉल सिटी है, हमारे पास हम जगह देख रहे हैं, जहाँ जहाँ हमारे पास जगह है वहाँ हम पार्क डेवलप करा रहे हैं। जैसे आप खड़े हैं यहाँ, तो यहाँ पर एक पार्क नब्बे दिन के अंदर पार्क का कार्य पूर्ण हो जाएगा।
ये जो कानून है यह किसानों के हित में है, इसलिए सभी लोग मोदी जी का सहयोग करें। ममता दीदी पर निशाना साधते हुए कहा कि ममता दीदी भेदभाव करती है। केंद्र की जो गरीब कल्याण की योजना है वह उन योजनाओं को गरीब लोगों तक नहीं पहुंचने देती है। दीदी फ्रस्ट्रेशन में है। वामपंथियों ने जैसे पश्चिम बंगाल के साथ धोखा किया, उससे बड़ा धोखा दीदी पश्चिम बंगाल के लोगों के साथ कर रही है। इसलिए पश्चिम बंगाल के लोग अब मन बना चुके हैं, अब मोदी जी के साथ है। INBCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट।